जिस तरीके शेयर मार्केट में आप ट्रेडिंग करके पैसा कमा सकते हैं ना, उसी तरीके पैसा कमा के इस बार मैं आपको दिखाने वाला हूं स्पोर्ट्स ट्रेडिंग करके sportsbaazi एप्लीकेशन पे। जी हां, मामला बड़ा आसान है, गेम बड़ा आसान है, कुछ सवालों के जवाब देने हैं हमें यस या नो में। ऊपर आप मेरा बैलेंस देख सकते हैं, टॉप राइट कॉर्नर में दस हजार रुपए का मेरा बैलेंस है और मैं आपसे वादा करता हूं कि इस बिग बैश सीजन, जी हां, दस हजार के कम से कम एक लाख रुपए तो मैं आपको बना के दिखाऊंगा ही। और मजे की बात यह है कि सब कुछ ओपन में होगा, सब कुछ आपके सामने होगा, मेरी स्ट्रैटेजीज आपके सामने होंगी, जिसको अगर आप चाहें तो इंप्लीमेंट कर सकते हैं और आप खुद भी पैसा कमा सकते हैं। पिछले साल मैंने बहुत पैसा कमाया था बिग बैश लीग में और यही कारण है कि इस बार मैंने सोचा कि क्यों नहीं मैं sportsbaazi एप्लीकेशन पे लाइव आके आप लोगों का भी भला करूं, अपनी जो स्ट्रैटेजीज हैं वो आप लोगों के साथ शेयर करूं। कल से बिग बैश लीग की शुरुआत होने वाली है और ये देखिएगा टॉप राइट में मैंने आपको दिखाया मेरा बैलेंस जो है इस वक्त आपको दस हजार का नजर आ रहा है और हर रोज जो मेरा अपडेटेड बैलेंस है वो आप लोगों के साथ शेयर होगा। जो मेरी ट्रेड्स हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, आपको बताऊंगा कि किस ट्रेड पे मैंने येस करा, किस ट्रेड पे मैंने नो करा और किस ट्रेड पे मेरी विनिंग ज्यादा हो रही है। अगर कहीं लॉस होता है तो उस बारे में भी आपको बताया जाएगा कि कैसे वो इंप्रूव करा जा सकता है। लेकिन ओवरऑल हमें दस हजार के एक लाख बनाने ही बनाने हैं। पहले दिन से इस सफर का आप भी हिस्सा बन सकते हैं। ये देखिए, कल पहला मुकाबला है बिग बैश लीग का जो कि खेला जाएगा पर्थ और मेलबर्न के बीच। पर्थ होम टीम है और मेलबर्न के नए कप्तान जो है वो बन गए हैं Marcus Stoinis. So it's going to be a cracker of a game, there is absolutely no doubt about that. Pitch report बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मुझे ऐसा लगता है कि 170 वाली पिच है, गेंद स्विंग करने वाली है पर्थ में, तेज गेंदबाजों को काफी मदद मिलेगी। स्पिनर्स के लिए ज्यादा कुछ होता नहीं है, लेकिन तेज गेंदबाजों पे हम फोकस रख सकते हैं और उम्मीद यही रहेगी कि तेज गेंदबाज विकेटें ले। बहुत हाई स्कोरिंग मुकाबला ये नहीं होगा, 170 और 180 के बीच मैक्सिमम 180 रन में बनते हुए देख रहा हूं। अब चलते हैं कल के ट्रेडिंग के सवाल पे, जो पहला मुकाबला है उस पे ट्रेड आप किस तरीके से कर सकते हैं। कुछ मैं आपको इंसाइट्स दे देता हूं, मैं क्या करूंगा वो मैं आपको बताऊंगा टेलीग्राम पे, और उसके अलावा अगर आप लाइव चाहते हैं तो टेलीग्राम पे बताऊंगा, वरना जब अगली वीडियो मेरी आएगी तो आपको पूरी strategy आपके साथ शेयर कर दी जाएगी, आपको बताया जाएगा मैंने क्या करा, कैसे करा, और आपको फिर जो परसों मैच है उसके बारे में भी आपको सारी डिटेल्स जो है वो दी जाएंगी। चलिए अब सवालों पे चलते हैं। ये याद रखिएगा कि टॉस के बाद ना काफी कुछ बदल जाता है, परिस्थितियां बदल जाती है। जब फाइनल प्रिडिक्टेड 11 आती है तो हो सकता है कुछ फैसले मैं बदल दूं, जिसके बारे में मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा। बट ऑल इन ऑल मेरी क्या strategy रहने वाली है पहले मुकाबले में, Perth will win the T twenty match against Melbourne. मुझे लगता है कि पर्थ जीतेगा, अभी तक तो मुझे लग रहा है कि पर्थ जीतेगा। बाकी जो मेरी strategy होती है इसमें मजे की बात क्या है ना, स्पोर्ट्स ट्रेडिंग में क्या होता है कि आप जो फैसला है वो मुकाबला शुरू होने के बाद भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है फैंटेसी जैसे कि पहली गेंद से पहले सारे कॉन्टेस्ट लॉक हो गए, तो आपके पास वक्त है फैसला लेने का। पर अभी टेंटेटिवली अगर मैं कुछ बातें आपके साथ शेयर करूं, मुझे लगता है पर्थ जीतेगा। पर्थ का जो रिकॉर्ड है अपने होम ग्राउंड पे कमाल का है और पर्थ को जीतना चाहिए। क्या जो टीम टॉस जीतती है पहले बल्लेबाजी करेगी या गेंदबाजी? मुझे अभी तो गेंदबाजी लग रहा है, हालांकि फाइनल पिच रिपोर्ट का इंतजार करना चाहूंगा। पहले ओवर में टीम सात रन बनाएगी कि नहीं बनाएगी, बहुत रिस्की सवाल है। वैसे नए सवाल भी आ जाएंगे जब मुकाबला शुरू होगा ना, मान लीजिए पहले ही ओवर में दस रन लग गए तो सवाल आएगा कि छह ओवर में साठ रन बनेंगे कि नहीं बनेंगे, तो वहां भी मैं आपकी मदद करूंगा, लाइव कोशिश करूंगा टेलीग्राम पे, और ऑफकोर्स अगले दिन अपना फीडबैक भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, आप लोगों को मैं गाइड करता रहूंगा। और आप मेरा सफर तो देख ही सकते हैं कि दस हजार से मैं एक लाख कैसे बना रहा हूं। अगर आप मुझे कॉपी करेंगे तो आपका भी बहुत हाई चांस है कि आप लोग भी इतनी विनिंग्स कर पाए। पिछले साल भी जैसा मैंने कहा काफी विनिंग्स करी थी मैंने। Team batting first will score 156 और नॉट, इस पे आप येस कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके ये क्वांटिटीज होती हैं, ये 8.50 की एक क्वांटिटी है। अगर आप चाहें तो आप जितनी भी क्वांटिटीज का ट्रेड करना चाहें आप ट्रेड कर सकते हैं। छह ओवर में 48 लगेंगे कि नहीं लगेंगे, मैं फाइनल पिच रिपोर्ट का इंतजार करूंगा। उसके अलावा क्या पर्थ पहले छह ओवर में दो विकेटें खोएगा? बहुत मुश्किल है क्योंकि पर्थ की जो सलामी जोड़ीदारी है ना, जो टॉप तीन बल्लेबाज है वो हमेशा अच्छा करते हैं, खासकर घरेलू कंडीशंस में। क्या कोई भी प्लेयर 60 रन से ज्यादा बनाएगा? मुझे लगता है बना लेगा। तो इस तरीके से सवाल आते हैं हर रोज। मैं आपको बताऊंगा क्या strategy रह सकती है। हर रोज जो मेरी रणनीति है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। हर रोज अपना अपडेटेड बैलेंस मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और आपको दिखाऊंगा भी और आपको बताऊंगा भी कि किस तरीके दस हजार रुपए से, जी हां दस हजार रुपए से ये जो मैंने चैलेंज कबूल करा है, कम से कम बिग बैश लीग में एक लाख रुपए तो बनाने ही बनाने हैं। अगर आपने अभी तक sportsbaazi एप्लीकेशन डाउनलोड डाउनलोड नहीं करा तो डाउनलोड कर लीजिए। मेरा सफर जो है वो फॉलो पहले दिन से करिएगा, पहले दिन से करेंगे तो प्रॉफिट में रहने के जो चांसेस हैं वो आपके दूसरों से बेहतर रहेंगे। और अगर थोड़ा बाद में भी आते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन बिग बैश लीग एक ऐसी लीग है जहां पे अच्छी खासी विनिंग्स करने का बढ़िया मौका है, खासकर स्पोर्ट्स ट्रेडिंग करके। कोई भी सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। पूरे बिग बैश हर रोज आपको मेरी वीडियो मिलेगी। फॉलो करिए इस जर्नी को और उम्मीद करता हूं कि आप भी अच्छी खासी विनिंग्स कर पाएं।